सबसे पहले मैं प्रेजिडेंट बाइडन को इस खारक में जूटने के लिए धन्वाद देना चाहूंगा और आप देखते होंगे कि हाँ पर क्रिसी से लेकर के स्पेस तक शायद जीवन को स्पर्स करने वाले कोई ऐसे ख्षेत्र नहीं है जो टेक्नोलोजी के माध्यम से हमा यहां मौजूद नहों और दूसरी बात है कि यहां वैल एस्टाब्लिश्ट फर्म्स भी हैं और स्टार्ट अप्स भी हैं जो दोनों एक नए विश्व की लिए मिलकर के काम करने के दिशा में काम कर रहे हैं और मुझे खुशी है कि राश्प्रति बाइडन के निस दूप म है टेक्नोलोजी के महातमई को समझते हुए हैं अमेरिका ने टेखनोलोजी में जो प्रगेती की है वह और भारत के यूवा विश्व करके टैलेंट के घारण विश्व में अपने एक पहचान बना रहा है तो टैलेंट और टेखनोलोजी में मिलन मैं समझता हूँ को एक ये सुबह कुछी मित्रों के बीच की है लेकिन ये सुबह उजवल भविश्य की गारंटी लेकर के आई है और मराश्पती बाइडन का इस महतोपूर्ण भले ही छोटी हो लेकिन मैं कहता हूँ ये होनहार है ये शांदार है और ये धारदार भी है और ये आने वाले भविश् है और इसलिए एक उजवल भविश्ली आश्रा पेशा के संकल्प के साथ हम सब लोग राश्पती बाइडन का जो वीजन है भारत के जो एस्पिरेशन से राश्पती बाइडन के पाद जो ताकत है और भारत के पाद जो संभावना है उन सब को लेकर के आगे चलने का एक मक अपकम देर्धार का यह उसर है और इसके लिए मैं सच मुझ में मेरी मित्र रहमेंडों को बहुत अभिनंदन करता हूं को उन्होंने भारत की आतरा की कापी समय निकाला और उन्होंने खुद ने जो अनुभव किया और उन्होंने आकर के यहां इसको आगे बढ़ाया मैं आपका भी आभारी हूं और राश्पती बारेंजी का जितना आभार करूं उतना कम है मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं